च एक तीन सात ई पी एक तीन छः डेविल प्रिंस के अस्तित्व का सच। अब आगे ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से में गुफा के अंदर डेविल प्रिंस ने एक एक कर अपनी शर्ट के बटन को खोलने लगा। ये करते हुए उसको नजरें वैद्य जी पर थी और वैद्य जी वहां से एक दीवार की तरफ चले गए, जहां किसी चीज को काले रंग के कपड़े से ढका हुआ था। वैद्य जी ने उन कपड़े को एक झटके में हटा दिया तो सामने एक बहुत ही खूबसूरत सुनहरे रंग की फ्रेम वाला शीशा मिरर था। उस शीशे को देखकर वैद्य जी डेविल प्रिंस की तरफ मुड़ गए। उन्होंने उससे कहा, तुम्हें तुम्हारे सारे सवालों के जवाब यहाँ मिलेंगे। तुम नहीं जानते लेकिन तुमसे बहुत सी बातों को छुपाया गया है, जिनका जानना तुम्हारे लिए बहुत ही जरूरी है। ये बोल वैद्य जी डेविल प्रिंस को उस शीशे की तरफ आने का इशारा करते हैं। डेविल प्रिंस को कुछ समझ तो नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी वो वैद्या जी के इशारे पर उस शीशे की तरफ बढ़ गया और फिर जब उसने देखा तो उस शीशे में उसका रूम कुछ अलग दिखाया दे रहा था। ये देखो अपनी आंखों में ढेर सारे सवाल लिए वैद्य जी को देखने लगा। डेविल प्रिंस के मन में चल रहे सभी सवालों को वैद्य जी समझ पा रहे थे और फिर उन्होंने कहा, मुझे पता है कि इस वक्त तुम्हारे दिमाग में बहुत सारे विचार झूम रहे हैं। तुम अपनी आंखों पर विश्वास भी नहीं कर पा रहे हो, लेकिन यही सच है। तुम एक डेविल तो हो लेकिन पूरी तरह से नहीं, तुम एक हाफ डेविल हो। तुम्हारे खून में सिर्फ एक डेविल का नहीं बल्कि एक। ये बोल वैद्य जी चुप हो गए। वैद्य जो के कहे गए शब्दों को सुनकर डेविल प्रिंस ने कहा, ये क्या बोल रहे हैं आप? मैं पूरी तरह से एक डेविल नहीं हूँ, लेकिन ये कैसे हो सकता है? और आप क्या बोल रहे थे कि मेरे खून में सिर्फ डेविल नहीं बल्कि क्या? वैद्य जी बताए मुझे। डेविल को आंखें इस वक्त लाल हो चुकी थी, क्योंकि बचपन से लेकर अब तक उसने बहुत कुछ सहा था, लेकिन उसने कभी उन बातों पर ध्यान नहीं दिया। लेकिन आज वैद्या जी के मुंह से इस बारे में सुनकर उसका खुद पर से काबू खोता जा रहा था। ग्यारह। डेविल प्रिंस की तकलीफ को समझते हुए वैद्या जी ने कहा, एक बार तुम अपनी पीठ को एक शीशे में देखो, तुम्हें सब समझ आ जाएगा। ये बोल वो अपनी नजरें शीशे की तरफ कर लेते हैं। वैद्य जी की बातों को सुनकर डेविल प्रिंस अपनी शर्ट को निकाल कर नीच फेंक देता ही, फिर वो अपनी पीठ उस शीशे की तरफ कर देता है। पहले तो उसको कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन फिर जो उसको दिखा उसको देखकर वो हैरान रह गया और फिर उसने कहा, ये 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 कैसे हो सकता है? ये तो वही वही निशान है कोस उस तीसरे सुरक्षा चक्र पर बना हुआ था। आयर ये मेरी पीठ पर कब आया और कैसे आया? डेविल प्रिंस ने अपने एक हाथ को अपनी पीठ की तरफ ले जाते हुए कहा। वो उस निशान को छूकर देखना चाहता था और जैसे ही उसने उस निशाना पर हाथ रखा वैसे ही उसकी एक दर्दनाक चीख निकल गई और वो निशान जैसे जलने लगा हो। डेविल प्रिंस ने दर्द में तड़पते हुए कहा, आह ये दर्द, आह मुझे क्यों, आह। डेविल प्रिंस के दर्द को कोई सीमा नहीं थी। उसको इस वक्त बहुत तकलीफ हो रही थी। वो अपने घुटनों के बाल बैठ गया क्योंकि इसकी हालत बहुत खराब होने लगी थी और इसी के साथ वो निशान धीरे धीरे डेविल प्रिंस के शरीर पर और गहरा होता गया। उसके अंदर से एक नीले रंग को रोशनी निकल रही थी और धीरे धीरे डेविल प्रिंस उस दर्द में तड़पते हुए बेहोश ही गया। काफ़ी देर तक वो रोशनी निकलती रही और अंत में वो निकलना बंद हो गई और उसकी के साथ वो निशान अब डेविल प्रिंस की पीठ पर कुछ इस तरह बन गया था जैसे वो हमेशा से ही उसके शरीर का एक हिस्सा रहा हो। उस सारी प्रक्रिया के हो जाने के बाद वैद्य जी डेविल प्रिंस की तरफ बढ़ गए, लेकिन जैसे ही उन्होंने उसको छुआ, डेविल प्रिंस के शरीर से निकल रहो ऊर्जा से वो दूर जाकर गिरे के तरह से वो ऊर्जा डेविल प्रिंस के लिस किसी को आने ही दे रही थी। ग्यारह। थोड़ी देर बाद डेविल प्रिंस को होश आ गया। उसने अपनी आंखें खोली तो उसको अपनी पीठ पर कुछ महसूस हुआ और फिर जब उसने उस निशान को देखा तो उसने एक गहरी सांस लेकर वैद्य जी जो कि वहीं पर उसके होश में आने का इंतजार कर रहे थे उनको देखकर कहा, आखिर क्या रहस्य है इस निशाना का? क्या आप जानते हैं ये वही निशान है जो वो तीसरे चक्र पर भी था और अब ये मेरी पीठ पर क्यों है? ये मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। उस निशान को देखते हुए डेविल प्रिंस ने वैद्य जी से सवाल लिए। ये सब देख और सुनकर वैद्य जी डेविल प्रिंस को देखकर बोले, ये सब कोई इत्तेफाक नहीं है, बल्कि ये सब तो होना ही था, क्योंकि आप कोई आप डेविल नहीं है। आप एक डेविल और एक ड्रैगन प्रिंसेस के अंश है। वो ड्रैगन प्रिंसेस जिसने अपने पूरे वर्ल्ड को बचाने के लिए आपके पिता से एक समझौता किया था और उसी का नतीजा आप हो। ये बोल वो डेविल प्रिंस के बिल्कुल सामने आकर खड़े हो गए। ये सब सुनकर डेविल प्रिंस ने हैरानी से वैद्य जी को देखा और फिर उनसे कहा, ये आप क्या बोल रहे हो? मैं ड्रैगन प्रिंसेस का बेटा हूँ? क्या मेरी माँ एक ड्रैगन प्रिंसेस थी? मुझे बताएं ना वैद्य जी, बचपन से मैंने अपनी माँ को नहीं देखा और ना ही उनके बारे में मुझे कुछ पता है। मुझे तो ये भी नहीं पता कि आखिर वो दिखती कैसी थी। वैद्य जी बताएं ना को आखिर मेरी माँ कैसी थी और वो कहाँ है, क्या वो जिंदा है, मुझे बताएं ना। ये बोलते वक्त डेविल प्रिंस की आंखें नम होने लगी थी। उसके चेहरे पर दुख और खुशी के मिले झूले एक्सप्रेशंस नजर आ रहे थे।
डेविल प्रिंस के ऐसे पूछने पर वैद्य जी उसको भावनाओं को समझ पा रहे थे। आखिर कौन सा बच्चा अपनी माँ के बारे में नहीं जानना चाहेगा, और वो भी तब जब वो हमेशा से उसके ममता के आंचल से वंचित रहा हो। उसकी तड़प बहुत ज़्यादा होती है अपनी माँ के बारे में जानने की। वैद्य जी ने डेविल प्रिंस को अपने पास बैठे का इशारा किया और फिर उसने कहा, मैं आपको सब बताऊंगा, आखिर आपकी माँ कौन थी और आगे क्या हुआ था उनके साथ। ये बोलते हुए वो डेविल प्रिंस की पीठ को सहलाते हैं। वो डेविल प्रिंस को शांत करने की कोशिश करते हैं और फिर उन्होंने कहना शुरू किया, दोस्तों मैंने आपको कभी इनकी एज नहीं बताई क्योंकि मुझे खुद नहीं पता ही आखिर डेविल और एंजल्स की एज क्या और कितनी होती है, इसलिए हम सिर्फ अंदाज़ा लगाएंगे। मेरे हिसाब से इंसानों से तो बहुत ज़्यादा ही होती होगी। ओके, आज से कई सौ साल पहले एक बहुत ही शानदार और ताकतवर वर्ल्ड था जिसका नाम था ड्रैगन वर्ल्ड। वहाँ पर ड्रैगन किंग अपने वर्ल्ड के लोगों के साथ रहते थे और उनकी एक बेटी थी, प्रिंसेस आर्शिया। आगे क्या हुआ जानने के लिए पढ़ते रहे। च 138 एप एक सौ सैंतीस dragon princess Arshia, dragon princess Arshia. अब आगे ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से में आज से कई सौ साल पहले एक बहुत ही शानदार और ताकतवर वर्ल्ड था जिसका नाम था ड्रैगन वर्ल्ड। वहाँ पर ड्रैगन किंग अपने वर्ल्ड के लोगों के साथ रहते थे और उनकी एक बेटी थी, प्रिंसेस अर्शिया। प्रिंसेस अर्शिया बाकी प्रिंसेस से अलग थी। वो बहुत ही बहादुर थी और साथ ही खूबसूरत भी। ऐसा कोई नहीं था जो एक बार उन्हें देखकर दोबारा ना देखे, और यही खूबसूरती उनकी दुश्मन भी बनी। वैद्य जी ने ये बोल एक नज़र डेविल प्रिंस को देखा। वैद्य जी के ऐसे चुप हो जाने पर डेविल प्रिंस उनको आगे बताने के लिए कहता है, वैद्य जी आप चुप क्यों हो गए, बताए ना, मुझे सब जानना है। ये बोलते हुए उसकी आंखों में एक बहुत अलग भावनाएं वैद्य जी को दिखाई दे रही थी। वैद्य जी ने प्यार से डेविल प्रिंस के सर पर अपना हाथ फेरा और फिर उन्होंने बताना शुरू किया। ड्रैगन वर्ल्ड बाकी सभी वर्ल्ड से सबसे अलग, जिसकी दुनिया ही महान योद्धा और बहादुर ड्रैगन से भरी हुई थी, वो इकलौता एक ऐसा वर्ल्ड था जिसने ड्रैगन्स पर काबू पाया था। ड्रैगन उनके ना तो दुश्मन थे और ना ही गुलाम, बल्कि वो तो उनके साथी की तरह थे। वही ड्रैगन वर्ल्ड के किंग एथन ईथन अपने वर्ल्ड के सबसे अच्छे और समझदार राजाओं में से एक थे, लेकिन एक साजिश के चलते उन्होंने अपनी जान गंवा दी और वहीं से शुरू हुई ड्रैगन वर्ल्ड की हार। उनका वर्ल्ड बिना किसी राजा के बिखरने लगा था। ड्रैगन किंग एथन की सिर्फ दो संतान थी, एक उनका बेटा हरोल्ड हैरोल्ड और दूसरी उनकी बेटी अर्शिया आशिया। प्रिंस हरोल्ड बड़े थे और प्रिंसेस अर्शिया उनसे छोटी थी, लेकिन जहां तक बात की जाए बुद्धि और समझ, बहादुरी और समर्पण की, तो प्रिंसेस अर्शिया उनसे कहीं आगे थी।
ड्रैगन किंग एथन की मौत के बाद प्रिंस हरोल्ड को ड्रैगन वर्ल्ड का किंग बनाया गया। ये एक बहुत बड़ा फैसला था जिसने ड्रैगन वर्ल्ड की सूरत ही बदल दी। ड्रैगन वर्ल्ड के किंग बनते ही हरोल्ड ने जाकर डेविल वर्ल्ड के किंग के साथ दुश्मनी कर ली और ये उनकी सबसे बड़ी गलती थी क्योंकि ड्रैगन वर्ल्ड चाहे कितना भी बड़ा और ताकतवर वर्ल्ड क्यों ना हो, लेकिन वो डेविल वर्ल्ड का कभी भी मुकाबला नहीं कर सकता था और इस दुश्मनी की वजह से ये दोनों ही वर्ल्ड एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए थे। और फिर हुआ था एक बहुत ही भयंकर युद्ध। उस युद्ध की वजह से बहुत लोगों ने अपनी जान गंवाई थी, लेकिन सबसे बुरा तब हुआ जब डेविल किंग ने ड्रैगन किंग हरोल्ड को मौत के घाट उतार दिया। किंग हरोल्ड की मौत के बाद उस पूरे ड्रैगन वर्ल्ड पर अब डेविल किंग का अधिकार हो चुका था और डेविल किंग ड्रैगन वर्ल्ड के सिंहासन को संभालने के लिए ड्रैगन वर्ल्ड में आ गए। इस पूरे युद्ध के दौरान प्रिंसेस अर्शिया घायलों के इलाज और इनकी देखभाल का काम कर रही थी। उन्होंने अपने भाई को बहुत समझाया था कि वो इस युद्ध को ना करे क्योंकि इस युद्ध से उनको कभी कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि उनको ही नुकसान उठाना पड़ेगा। लेकिन ड्रैगन किंग हरोल्ड ने उनकी बात नहीं मानी और वो किसी भी काम में उनको ना रोक सके, इसलिए उन्होंने अपनी बहन को किले के अंदर ही बंद करवा दिया था। लेकिन प्रिंसेस ने उनसे घायलों की मदद करने के लिए आज्ञा ली थी और वो भी उनको सिपाहियों की निगरानी में करने पड़ेगी, ये किंग हरोल्ड का हुक्म था। युद्ध के बाद ड्रैगन किंग हरोल्ड का पार्थिव शरीर उनके वर्ल्ड लाया गया। उनको देखकर प्रिंसेस अर्शिया पूरी तरह से टूट गई क्योंकि पिता के बाद अब सिर्फ उनका भाई ही उनका अपना बचा था, लेकिन अब वो बिल्कुल अकेली हो चुकी थी। लेकिन जब उन्होंने अपनी प्रजा को देखा तो उनकी आंखों में नफरत और गुस्सा साफ साफ दिखाई देने लगा और वो अपनी शाही तलवार लेकर सीधा महल में जहां पर डेविल किंग ठहरे हुए थे उस ओर बढ़ गई। कपड़ों पर लगा हुआ खून, अस्त व्यस्त हो चुके बाल, अपनों के लिए आंसू का आखिरी कतरा तक बहा चुकी वो सुजी हुई लाल आंखें, लेकिन चेहरे पर एक तेज लिए प्रिंसेस अर्शिया सीधा चलती हुई उस कमरे तक आ गई जहां पर डेविल किंग शान से बैठे हुए थे। प्रिंसेस अर्शिया ने सीधा अपनी तलवार उनके सीने पर रख दी और ये देख किंग ने अपनी नजरें उठाकर जब प्रिंसेस अर्शिया को देखा तो वो तो बस उनको देखते ही रह गए। डेविल किंग का कमरा। प्रिंसेस अर्शिया अपनी धधकती हुई आंखों को डेविल किंग पर गड़ाए उनके सीने पर अपनी तलवार रख कर खड़ी थी। ये देख डेविल किंग ने मुस्कुराकर उनसे कहा, कमाल है, मैंने तो सुना था कि ड्रैगन वर्ल्ड के लोग अपने किंग के कदमों में अपना सिर झुकते हैं और यहाँ तो हमारे सीने पर तलवार रखी जा रही है। क्या वो सब एक झूठ था या फिर?
डेविल किंग कुछ और बोल भी पाते कि प्रिंसेस अर्शिया ने अपनी तलवार उनके सीने के अंदर गड़ते हुए कहा, ड्रैगन वर्ल्ड के लोग सिर्फ उनकी इज्जत करते हैं जो उसके लायक हो, उनकी नहीं जिन्होंने उनके राजा की धोखे से हत्या की हो। प्रिंसेस अर्शिया की बातों को सुनकर डेविल किंग ने अपना हाथ उस तलवार पर रखकर उसको एक झटके में आने से दूर झटक दिया, जिसकी वजह से प्रिंसेस अर्शिया थोड़ा सा मूड गई और इसका फायदा उठाकर डेविल लिंग ने एक झटके में उनके हाथ से वो तलवार छुड़वा कर दूर फेंक दी और उनका हाथ पकड़कर उनके पीछे की तरफ मोड़कर उनकी पीठ से लगा दिया। डेविल किंग ने ये सब इतनी जल्दी किया था कि प्रिंसेस अर्शिया को अपने आप को संभालने का मौका ही नहीं मिला और जब तक वो कुछ समझ पाती तब तक डेविल किंग ने उनको पकड़ लिया था। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया के नज़दीक आकर उनके चेहरे के करीब अपना चेहरा लाकर कहा, वैसे जितना सुना था तुम्हारे बारे में शायद कम था क्योंकि तुम तो उससे भी कहीं ज़्यादा। ये बोलते हुए डेविल किंग प्रिंसेस अर्शिया को ऊपर से लेकर नीचे तक देख रहे थे और ये देख प्रिंसेस अर्शिया को उनके ऊपर इतना गुस्सा आया कि उन्होंने अपनी पूरी ताकत लगाकर उनको अपने आप से दूर धकेल दिया। इस धक्के की वजह से डेविल किंग सीधा बेड पर जाकर गिरे। प्रिंसेस अर्शिया ने मौके का फायदा उठाया और डेविल किंग की गर्दन नेक पर अपने दोनों हाथों को रखकर वो उनका गला दबाने लगी। इस वक्त उनके ऊपर एक जुनून सवार हो चुका था जो उनकी आंखों से दिखाई दे रहा था। ये देख डेविल किंग ने अपने हाथों से अपने गले को छुड़वाने की कोशिश की, लेकिन जब वो इसमें कामयाब नहीं हुए तो उन्होंने अपने दोनों हाथों को प्रिंसेस अर्शिया के कमर से लपेटकर उनको पूरी ताकत के अपने ऊपर खींच लिया। डेविल किंग के ऐसे खींचने से प्रिंसेस अर्शिया सीधा उनके सिन से जा लगी और जिसकी वजह से उनकी पकड़ ढीली हो गई। इसी बात का फायदा उठाकर डेविल किंग ने एक झटके में प्रिंसेस अर्शिया को पलट दिया और अब वो उनके ऊपर आ गए। प्रिंसेस अर्शिया ने जब ये देखा तो उन्होंने अपने हाथों को डेविल किंग के सीने पर रखकर उनको खुद से अलग करने की कोशिश की, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ। डेविल किंग की आंखें गुस्से से लाल हो चुकी थी। उनके साथ ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि कोई उनके इतने करीब आकर उन पर हमला कर सके। वो तो अपने दुश्मनों को अपने आसपास भी भागने नहीं देते थे, तो यहाँ तो प्रिंसेस अर्शिया ने सीधा उनके ऊपर हमला किया था। डेविल किंग के हाथ ये सब सोचते हुए प्रिंसेस अर्शिया के गले तक आ गए और वो उनके गले को दबाने लगे। आगे क्या हुआ जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING च एक तीन नौ ई पी एक तीन आठ डेविल किंग की शर्त।
अब आगे ड्रैगन वर्ल्ड। डेविल किंग की आंखें गुस्से से लाल हो चुकी थी। उनके साथ ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि कोई उनके इतने करीब आकर उन पर हमला कर सके। वो तो अपने दुश्मनों को अपने आसपास भी भागने नहीं देते थे, तो यहाँ तो प्रिंसेस अर्शिया ने सीधा उनके ऊपर हमला किया था। डेविल किंग के हाथ ये सब सोचते हुए प्रिंसेस अर्शिया के गले तक आ गए और वो उनके गले को दबाने लगे। प्रिंसेस अर्शिया अपने दोनों हाथों से डेविल किंग के हाथों को अपने गले से हटाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन डेविल किंग की पकड़ और मजबूत होती जा रही थी। धीरे धीरे प्रिंसेस अर्शिया की सांसें उखड़ने लगी और उनकी आंखें बंद होने लगी। उनकी आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा था, लेकिन जब डेविल किंग को ये एहसास हुआ कि वो अपने गुस्से के चलते क्या करने वाले हैं तो उन्होंने प्रिंसेस अर्शिया को छोड़ दिया। डेविल किंग के छोड़ते ही प्रिंसेस अर्शिया गहरी गहरी सांसें लेने लगी। उनकी हालत काफ़ी खराब होने लगी थी, लेकिन उन्होंने खुद को समझा लिया। डेविल किंग ने अपनी नज़रें प्रिंसेस अर्शिया पर हटा ली थी और फिर वो वहां से चले गए। डेविल किंग के जाने के बाद प्रिंसेस अर्शिया भी उस कमरे से निकल गई। ग्यारह। उनको अपने आप पर गुस्सा आ रहा था कि वो इतनी कमज़ोर कैसे हो सकती है, वो उस शख्स को मार नहीं पाई जिसने उसके भाई को मारा है। ये सोचते हुए प्रिंसेस अर्शिया को अपने आप से नफरत होने लगी थी। डेविल किंग जैसे ही उस कमरे से बाहर गए, उन्होंने अपने एक खास आदमी को अपने पास बुलाया और फिर उन्होंने उसको कुछ आदेश दिए। प्रिंसेस अर्शिया अपने भाई और बाकी शहीदों के अंतिम संस्कार के बाद महल लौट कर नहीं आए, क्योंकि अब उस महल पर डेविल किंग का कब्जा था। वो वहां से काफ़ी दूर जाने का सोचकर निकल गई। उनकी ना तो कोई मंजिल थी और ना ही उनको ये पता था कि आखिर वो जा कहाँ रही है। प्रिंसेस अर्शिया डेविल किंग से अब लड़ भी नहीं समिति थी, क्योंकि अब उनके वर्ल्ड बहुत ही कम सिपाही जिंदा बचे थे। और जब उन्होंने प्रिंसेस अर्शिया से कहा कि वो सब अपनी आखिरी सांस तक लड़ने के लिए तैयार है, तो प्रिंसेस अर्शिया के अंदर एक हौसला आ। लेकिन जब उसने उन छोटे छोटे बच्चों को रोते बिलखते देखा जिनके माता पिता इस युद्ध की भेंट चढ़ गए थे, तो उसने उनसे मना कर दिया कि उसको कोई बदला नहीं लेना, क्योंकि अब वो और खून खराबा नहीं देखना चाहती थी, क्योंकि वो जानती थी कि वो कभी भी डेविल किंग का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। प्रिंसेस अर्शिया वहां से जा ही रही थी कि उसको डेविल किंग के सैनिकों ने महल से बाहर जाने से रोक लिया। सैनिकों ने कहा, आप महल से बाहर नहीं जा सकती। उन सैनिकों ने बाहर जाने के रास्ते को बंद करते हुए प्रिंसेस अर्शिया से कहा।
ये सुनकर प्रिंसेस अर्शिया उनको अपनी लाल आंखों से घूरने लगी और फिर उन्होंने कहा, क्या मैं जान सकता हूँ कि आखिर मुझे बाहर जाने से क्यों रोका जा रहा है? क्योंकि जहाँ तक बात रही महल में रहने की तो अब ये महल अपने किंग का है, इसलिए मुझे ना तो ये रहने का शौक है नहीं ही मुझे ये पर कोई रोक सकता है। ये बोल प्रिंसेस अर्शिया उन सभी को अपनी तलवार दिखाते हुए पीछे हटने का इशारा कर रही थी। प्रिंसेस अर्शिया के ऐसे तलवार दिखने की वजह से वो सैनिक थोड़ा डर गए, क्योंकि उन्होंने सुना था कि प्रिंसेस अर्शिया ड्रैगन वर्ल्ड में सबसे अच्छी तलवारबाजी करती थी, उनका मुकाबला खुद उनके बड़े भाई भी नहीं कर सकते थे, इसलिए वो सभी थोड़ा पीछे हट गए। उन सभी को अपनी तलवार दिखाते हुए प्रिंसेस अर्शिया महल से बाहर जाने लगी, लेकिन जैसे ही उन्होंने महल के बाहर कदम रख वैसे ही उनके सामने का नज़ारा उनके लिए चिकने वाला था, क्योंकि महल के बाहर ड्रैगन वर्ल्ड के सभी छोटे छोटे बच्चों को एक कतार में खड़ा कर रखा था और उनके पीछे डेविल किंग के सैनिकों ने उन सभी बच्चों की गर्दन नेक पर तलवार रखी हुई थी। ये देख प्रिंसेस अर्शिया हैरान हो गई। उन्होंने जैसे ही आगे बढ़ने की कोशिश की, उन सैनिकों ने उन बच्चों पर रखी हुई तलवार को थोड़ा सा उनकी गर्दन में गड़ा दिया, जिसकी वजह से उनकी बच्चों की गर्दन से खून निकलने लगा था। ये देख प्रिंसेस अर्शिया ने अपने कदमों को वहीं रोक लिया। उन बच्चों के खून को बेहतर हुआ देख प्रिंसेस अर्शिया की आंखों से आंसू आने लगे। उनका कलेजा उन मासूम बच्चों को ऐसे देख फटता जा रहा था। उसने एक नज़र उन सभी सैनिकों की तरफ डाली, वो सभी महल के ऊपर किसी को देख रहे थे। ये देख प्रिंसेस अर्शिया ने जैसे ही उस तरफ अपनी नज़र दौड़ाई तो उसको महल के तिहरे माले पर अपने सही कमरे के छज्जे बालकनी पर खड़े डेविल किंग को देखा, जो अपने चेहरे पर एक कुटिल मुस्कान लिए वहां खड़ा था। डेविल किंग को देखकर प्रिंसेस अर्शिया की आंखों में खून उतर आया था। वो पीछे पलटी और सीधा महल की तरफ बढ़ गई। उनके कदम काफी तेज थे और उनकी आंखें आग बरसा रही थी। डेविल किंग का कमरा। डेविल किंग के कमरे में आते ही प्रिंसेस अर्शिया ने अपनी तलवार उनकी तरफ करते हुए कहा, तुम आखिर चाहते क्या हो? अब तो तुम खुश हो ना कि ये साम्राज्य तुम्हारा है, तो अब तुम्हारे इस घटिया दिमाग आखिर चल क्या रहा है? क्यों तुम इस मासूम बच्चों पर अपनी हैवानियत दिखा रहे हो? अगर इतना ही शौक है तो मेरा मुकाबला करो, और अगर मेरी जान लेने से तुम्हारे मन को सुकून मिलता है तो मुझे मंजूर है, लेकिन इस ये सब करके तुम बार बार ये सब्र करने की ज़रूरत नहीं है कि तुम एक डेविल हो। वो डेविल जिसके अंदर ना तो किसी के लिए हमदर्दी होती है और ना ही किसी के लिए प्यार, और प्यार तो हो नहीं सकता ना, क्योंकि डेविल के पास तो दिल ही भी होता। ये बोलते हुए प्रिंसेस अर्शिया डेविल किंग के सीने पर अपनी तलवार रखकर उससे ये सब बोल रही थी।
प्रिंसेस अर्शिया की इन बातों को सुनकर डेविल किंग को फिर से गुस्सा आने लगा था। वैसे तो डेविल किंग को किसी की भी बातों से फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन यहाँ बात अलग थी। प्रिंसेस अर्शिया की एक एक बात डेविल किंग के सीने में किसी जहरीले तीर की तरह चुभती थी, लेकिन ऐसा क्यों था ये वो नहीं जानते थे। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया की आंखों में देखते हैं कहा, क्या कहा तुमने मुकाबला, और वो भी तुमसे? हाँ ना, क्या ये क्यों मजाक था? वैसे जो भी था, अगर सच था तो ठीक है, मैं मुकाबला करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। डेविल किंग ये बोलते हुए प्रिंसेस अर्शिया के करीब आने लगे और फिर उन्होंने उसके बेहद करीब आकर कहा, अगर तुम मुझे तलवारबाजी में हरा देती हो तो मैं तुम्हें तुम्हारा ये वर्ल्ड वापस सौंप दूंगा। ये बोलते हुए डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया के पीछे खड़े हो गए और फिर वो प्रिंसेस अर्शिया के हाथों के ऊपर अपने हाथों को फेरते हुए नीचे की तरफ आने लगे। ये सब होते ही प्रिंसेस अर्शिया ने डेविल किंग के हाथों को अपने ऊपर से झटक दिया और वो पलटकर उनको घूरने लगी। डेविल किंग ने जैसे ही अपने हाथों को गए बढ़ाया कि प्रिंसेस अर्शिया ने उनके बीच अपनी तलवार कर दी। ये देख एक डेविल स्माइल डेविल किंग के होंठों पर फैल गई। उन्होंने उस तलवार सहित प्रिंसेस अर्शिया के दोनों हाथों को मजबूती से पकड़कर उनके पीछे उनकी पीठ से लगा लिया और फिर उनको ऐसे ही खींचते हुए अपने करीब ले आए। ये सारी चीज़ें प्रिंसेस अर्शिया के गुस्से की आग को और भी भड़काने का कर रही थी। डेविल किंग ये देख अपने होता को प्रिंसेस अर्शिया के करीब लेकर जाने लगे। प्रिंसेस अर्शिया अपने हाथों को डेविल किंग की मजबूत पकड़ से छुड़वाने की कोशिश करने लगी। इतने में डेविल किंग प्रिंसेस अर्शिया के होंठों के बेहद करीब आ गए। ये देख प्रिंसेस अर्शिया का उनको अभी यही जान से मार देने का मन कर रहा था। डेविल किंग के होंठ प्रिंसेस अर्शिया के होंठों से बस कुछ ही दूरी पर थे। डेविल किंग ने जब अपने इतने करीब होने से प्रिंसेस अर्शिया का गुस्से में लाल होता हुआ चेहरा देखा तो वो मुस्कुराते हुए प्रिंसेस अर्शिया के होंठों से हटकर उनके कान के पास बढ़ गए। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया के कान पर अपनी गर्म सांसों को छोड़ते हुए कहा, और अगर तुम इस मुकाबले में हार गई तो तुम्हारी हर रात पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक होगा, और उसके बाद तुम्हारा तुम्हारे इस शरीर पर और यहाँ तक कि तुम्हारी आत्मा पर भी कोई हक नहीं होगा। ये बोल डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया के कान को अपने होंठों से छू लिया। आगे क्या हुआ जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING जब 148 एक सौ उनतालीस रूप सुंदरी। अब आगे ड्रैगन वर्ल्ड डेविल किंग का कमरा। प्रिंसेस अर्शिया अपने हाथों को डेविल किंग की मजबूत पकड़ से छुड़वाने की कोशिश करने लगी। इतने में डेविल किंग प्रिंसेस अर्शिया के होंठों के बेहद करीब आ गए। ये देख प्रिंसेस अर्शिया का उनको अभी यही जान से मार देने का मन कर रहा था। डेविल किंग के होंठ प्रिंसेस अर्शिया के होंठों से बस कुछ ही दूरी पर थे।
डेविल किंग ने जब अपने इतने करीब होने से प्रिंसेस अर्शिया का गुस्से में लाल होता हुआ चेहरा देखा तो वो मुस्कुराते हुए प्रिंसेस अर्शिया के होंठों से हटकर उनके कान के पास बढ़ गए। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया के कान पर अपनी गर्म सांसों को छोड़ते हुए कहा, और अगर तुम इस मुकाबले में हार गई तो तुम्हारी हर रात पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक होगा, और उसके बाद तुम्हारा तुम्हारे इस शरीर पर और यहाँ तक कि तुम्हारी आत्मा पर भी कोई हक नहीं होगा। ये बोल डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया के कान को अपने होंठों से छू लिया। डेविल किंग की इतनी घटिया बात को सुनकर प्रिंसेस अर्शिया की आंखें आग बरसने लगी थी। वो अपने सामने खड़े शख्स को अभी इसी वक्त मौत के घाट उतारना चाहती थी। डेविल किंग अपनी बात को कहकर प्रिंसेस अर्शिया से अलग हुए, लेकिन उन्होंने अपनी पकड़ अभी भी प्रिंसेस अर्शिया पर बरकरार रखी। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया की आंखों में देखते हैं कहा, हाँ तो अंतिम बताओ कि क्या तुम इस मुकाबले के लिए तैयार हो? ये सुनकर प्रिंसेस अर्शिया ने अपने दांतों को भींचते हुए बहुत ही गुस्से में कहा, तुमने आज साबित कर ही दिया कि तुम कितने घटिया हो, और अगर मुझे तुम्हें कभी अपने आप को सौंपना पड़ा तो उससे अच्छा मैं मौत को गले लगा लूंगी, क्योंकि तुम्हें खुद को सौंपना मतलब इस ड्रैगन वर्ल्ड की इज्जत को तुम जैसे हैवान और नीच के पैरों तले कुचलना होगा, और मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। ये बोल प्रिंसेस अर्शिया वहां से अपने आप को छुड़ाकर जाने लगी। ये देख डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया का हाथ पकड़कर उसको एक खटके में अपने पास खींच लिया और फिर उसने कहा, मुझे तुम्हारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है तुम्हें अपना बनाने के लिए, लेकिन मैं तुम्हें एक जायज़ मौका देना चाहता था, लेकिन तुम तो मेरे सामने पहले है हथियार डालकर बैठ गई, और अगर ऐसा ही है तो अब मुझे तुम्हें अपना बनाना के लिए ये मुकाबले की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और ये बोल डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया को अचानक उठा लिया और के जाकर बेड पर पटक दिया। डेविल किंग की इस हरकत से प्रिंसेस अर्शिया हैरान रह गई। उसको डेविल किंग के ये करने की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी और उनकी तलवार भी डेविल किंग ऐसे खींचने से उनके हाथों से छूट चुकी। प्रिंसेस अर्शिया जैसे ही अपनी तलवार को लेने के लिए बैट से उतरने लगी कि डेविल किंग ने अचानक उनको बैट पर धकेल दिया और वो खुद उनके ऊपर आ गए। प्रिंसेस अर्शिया उनको देखकर अपनी दिल में उनके प्रति नफरत को से गुना बढ़ते हुए महसूस कर सकती थी। प्रिंसेस अर्शिया ने जैसे ही कुछ बोलने के लिए अपना मुंह खोल की उनकी आवाज़ उनके गले में ही घुट कर रह गई थी, क्योंकि डेविल किंग ने अपने रफ होंठों को प्रिंसेस अर्शिया के गुलाब की पंखुड़ियों से भी ज़्यादा नाजुक और कोमल होंठों पर रख दिया। प्रिंसेस अर्शिया उनको अपने दोनों हाथों से अपने ऊपर से हटा रही थी। वो अपने हाथों से उनके सीने पर जोर जोर से मार भी रही थी, लेकिन डेविल किंग पर इसका कोई असर नहीं हुआ।
डेविल किंग की किस में प्यार का तो वजूद ही नहीं था, अगर कुछ था तो वो था उनका प्रिंसेस अर्शिया के प्रति गुस्सा, जो कि इस वक्त प्रिंसेस अर्शिया महसूस कर रही थी। डेविल किंग प्रिंसेस अर्शिया के होंठों को बहुत रूड तरीके से किस कर रहे थे, एक तरह से वो उनको सजा दे रहे थे। काफ़ी देर तक ऐसे ही ये गुस्से और जुनून से भरी ये किस चली रही, जिसकी वजह से प्रिंसेस अर्शिया की आंखों से आंसू बहकर उनके दर्द का गवाह बन रहा था। काफ़ी देर बाद जब डेविल किंग को एहसास हुआ कि अब प्रिंसेस अर्शिया उनको रोक नहीं रही है, तब जाकर वो उनसे अलग हुए। उनको जब देखा तो प्रिंसेस अर्शिया बेहोश ही चुकी थी, उनकी आंखों से निकले आंसू उनके दर्द को दर्शा रहे थे। और डेविल किंग ने अपने होंठों पर कुछ महसूस किया तो उन्होंने अपनी उंगली को अपने होंठ पर फिरा का जब देखा तो उस पर खून लगा हुआ था। अपनी उंगली पर खून को देखकर डेविल किंग की नज़र सामने बेड पर बेहोश पड़ी प्रिंसेस अर्शिया के होंठों पर पड़ी, तब जाकर उनको एहसास हुआ कि उन्होंने कितनी बेरहमी से प्रिंसेस अर्शिया को किस की थी, जिसकी वजह से उनके वो नाजुक होठ काफ़ी जगहों से कट चुके थे और उनसे खून भी बह रहा था। प्रिंसेस अर्शिया की ऐसी हालत देख पहली बार डेविल किंग खुद पर बहुत गुस्सा आया। उन्हीं प्यार से अपनी उंगलियों को प्रिंसेस अर्शिया के होंठों पर फेरा और उनके होंठों पर लगे खून को साफ किया। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया की हालत को देखकर जल्दी से किसी को बुलवाया ताकि वो उनको ठीक कर सके, और डेविल किंग के बुलवाने पर एक वैद्य वहां आ गया। उस वैद्य ने झुककर डेविल किंग को प्रणाम किया और फिर उनसे पूछा, किंग आपने बुलाया? उस वैद्य की आवाज़ को सुन सुनकर डेविल किंग जो कब से प्रिंसेस अर्शिया को ही देखे जा रहे थे, वो होश में आकर उस वैद्य को देखते हैं और फिर वो उससे बोले, इन्हें जल्दी से देखो कि आखिर इनको क्या हुआ। डेविल किंग अपनी भयानक आवाज़ में बोली, जिसको सुनकर उस वैद्य की हालत खराब होने लगी। वो वैद्य डेविल किंग के बोलते ही प्रिंसेस अर्शिया के पास आ गया। वो भी एक डेविल ही था और खास डेविल वर्ल्ड से डेविल किंग के लिए आया था। उस वैद्य की नज़र जैसे ही बेहोश होकर बेड पर लेटी हुई प्रिंसेस अर्शिया पर पड़ी, वो तो उनको देखता ही रह गया, क्योंकि डेविल वर्ल्ड में तो क्या, उसने तो आज एंजल वर्ल्ड में भी इतनी खूबसूरत लड़की को नहीं देखा था और आज उसके सामने साक्षात रूप की रानी या फिर रूप सुंदरी थी, जिसको देख कोई भी अपने होश खो बैठे। बस उसकी एक झलक किसी को भी दीवाना बना से और उसके दिल में उसको पाने की लालसा जगा दे। इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी ड्रैगन वर्ल्ड की प्रिंसेस अर्शिया। वो वैद्य प्रिंसेस अर्शिया को ऐसे ही देखता रह गए और जब उस वैद्य को ऐसे ही खड़ हुआ डेविल किंग ने देखा तो उसने अपनी गुस्से से भरी आवाज़ में कहा, अब तुम ऐसे क्यों खड़े हो, चलो जल्दी से देखो कि क्या हुआ है इन्हें। डेविल किंग ने उस वैद्य की तरफ बगैर ध्यान दिए उससे कहा। डेविल किंग की आवाज़ को सुनकर वो वैद्य अपने होश में आता हुए बोला, जी।
जी अभी देखता हूँ। ये बोल वो प्रिंसेस अर्शिया के पास आ गया। उसने जब प्रिंसेस अर्शिया को करीब से देखा तो उसने पाया कि इस वक्त प्रिंसेस अर्शिया के कपड़े अस्त व्यस्त थे, जिनकी वजह से उनके कॉलरबोनस साफ दिखाई दे रहे थे। अब एक बार फिर से उस वैद्य की नज़रें फिसलने लगी थी। उसने प्रिंसेस अर्शिया की जांच करते हुए उनको बहुत ही गलत तरीके से छूने की कोशिश की, लेकिन इस इस बार उसकी किस्मत बहुत खराब थी, क्योंकि जब डेविल किंग की नज़रें उस वैद्य पर बढ़ी तो उन्होंने ये देख लिया था कि वो किन नज़रों से प्रिंसेस अर्शिया को देख रहा था। डेविल किंग ने जैसे ही उसकी उन नज़रों को प्रिंसेस अर्शिया को ऐसे घूरता हुआ पाया तो उनके गुस्से की कोई सीमा नहीं रही। वो वैद्य जैसे ही प्रिंसेस अर्शिया को छूने वाला था वैसे ही डेविल किंग ने अपनी तलवार से उस वैद्य का सर कलम कर दिया और उसके काले रंग के खून के छींटे आसपास फेंककर बिखर गए, लेकिन उसमें से एक भी छींटा प्रिंसेस अर्शिया पर नहीं पड़ा क्योंकि डेविल किंग ने उनको वहां से हटाकर अपने सीने से लगा लिया था। तो क्या लगता है आप सभी को डेविल किंग के दिल में प्रिंसेस अर्शिया के लिए प्यार है या फिर वो उन पर अपना हक समझते हैं जिसकी वजह से उन्होंने ऐसा किया? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। आगे क्या हुआ जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING च 141 एप 140 तुम्हें छूने का हक सिर्फ और सिर्फ मेरा है। अब आगे ड्रैगन वर्ल्ड डेविल किंग का कमरा। डेविल किंग ने जैसे ही उसकी उन नज़रों को प्रिंसेस अर्शिया को ऐसे घूरता हुआ पाया तो उनके गुस्से की कोई सीमा नहीं रही। वो वैद्य जैसे ही प्रिंसेस अर्शिया को छूने वाला था वैसे ही डेविल किंग ने अपनी तलवार से उस वैद्य का सर कलम कर दिया और उसके काले रंग के खून के छींटे आसपास फेंककर बिखर गए, लेकिन उसमें से एक भी छींटा प्रिंसेस अर्शिया पर नहीं पड़ा क्योंकि डेविल किंग ने उनको वहां से हटाकर अपने सीने से लगा लिया था। इस वक्त डेविल किंग की आंखें गुस्से से लाल हो चुकी थी। उन्होंने एक नज़र बेहोश हालत में उनके सीने से लगी प्रिंसेस अर्शिया को देखा और फिर उनकी नज़र उस वैद्य पर गई। प्रिंसेस अर्शिया के गालों को छूते हुए डेविल किंग ने कहा, तुम चाहो या ना चाहो लेकिन अब से तुम मेरी हो और तुम्हें छूने का हक सिर्फ और सिर्फ मेरा है, और छूना तो दूर की बात है, अगर कभी किसी ने तुम्हें अपनी नज़रें उठाकर भी दम देखा तो वो दिन उसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। डेविल किंग की आवाज़ में एक अलग सा जुनून नज़र आ रहा था, लेकिन ये जुनून प्यार का था कि नफरत का, ये तो वक्त ही बताएगा। डेविल किंग ने प्रिंसेस अर्शिया को अपनी बाहों में उठाया और फिर वो उनको उस कमरे से लेकर बाहर आ गए। डेविल किंग उनको लेकर सीधा प्रिंसेस अर्शिया के कमरे की तरफ बढ़ गए।
प्रिंसेस अर्शिया का कमरा। महल के एक बहुत ही खास हिस्से में प्रिंसेस अर्शिया का कमरा था। उस कमरे की काफ़ी सारी विशेषताएं थी। वो एक बहुत ही खूबसूरत कमरा था। वहीं उस कमरे से रात के वक्त बहुत ही सुंदर दृश्य देखने को मिलता था और उस कमरे के सामने नीचे प्रिंसेस अर्शिया के पसंदीदा फूलों वाला एक बेहद खूबसूरत बगीचा भी था, जिसमें ड्रैगन फेरी नाम की छोटी छोटी पारियां वहां के खूबसूरत फूलों के अंदर रहती थी और वो रात के वक्त बहुत ही मधुर आवाज़ में गाती थी और उनकी आवाज़ प्रिंसेस अर्शिया को बेहद पसंद थी। डेविल किंग प्रिंसेस अर्शिया को लेकर उनके कमरे में आए। उन्होंने बेहद ध्यान से उनको उनके बेड पर लेटा दिया और वो भी उनके पास ही बेड पर बैठ गए। डेविल किंग की फितरत किसी की फिक्र करना नहीं थी और न ही उनको किसी पर दया आती थी, लेकिन यहाँ बात बहुत अजीब और अलग थी जो कि आज से पहले कभी नहीं हुई थी, और वो थी कि डेविल किंग को पहली बार अपने आप पर गुस्सा आ रहा था कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। डेविल किंग अभी प्रिंसेस अर्शिया को लेकर ही आया था कि वहां पर ड्रैगन वर्ल्ड की एक बहुत ही उच्च श्रेणी की वैद्य वो तुरंत प्रिंसेस अर्शिया के कमरे के बाहर आ गई, लेकिन वो अंदर आती कि उन्होंने डेविल किंग को प्रिंसेस अर्शिया के साथ देखा। उनको देख उन वैद्य, ये एक फीमेल है, के कदमों वहीं रुक गए। डेविल किंग ने जब महसूस किया कि किसी की नज़रें उनके ऊपर है तो उन्होंने कमरे के दरवाजे की तरफ देखा। वहाँ एक काफ़ी बुजुर्ग महिला दो दासियों के साथ खड़ी थी। ये देख डेविल किंग ने उन दासियों से पूछा, ये को है और मेरे महल में क्या कर रही है? डेविल किंग ने उन दासियों को अपनी लाल आंखों से देखते हुए उनसे कहा। डेविल किंग की आवाज़ को सुनकर वो सभी बुरी तरह से कांपने लगी, लेकिन फिर उन्होंने हिम्मत करके कहा, जी जी ये वेदिका जी है, ड्रैगन वर्ल्ड की सबसे अच्छी वैद्य, और ये यहाँ प्रिंसेस अर्शिया के लिए आए हैं उनका इलाज करने के लिए। उन दासियों में से एक ने काफ़ी डरते हैं कहा। उस दादी की बात को सुनकर डेविल किंग ने कुछ नहीं कहा और इशारे से उनको अंदर आने की इजाज़त दी। वेदिका जी ने प्रिंसेस अर्शिया की अच्छे से जांच की और फिर उन्होंने कुछ जड़ी बूटियों का एक लेप उनके सर पर लगा दिया और फिर उन्होंने उन दासियों के एक काढ़ा बनवाया और कहा कि जब प्रिंसेस अर्शिया को होश आ गमकाए तो उनको पिया देना। और ये बोल वेदिका जी डेविल किंग जो कि इस वक्त बालकनी की तरफ खड़े थे। वेदिका जी डेविल किंग के पास आए। उन्होंने बहुत ही शांत आवाज में उनसे कहा, हमने प्रिंसेस अर्शिया का इलाज कर दिया है और अब कुछ ही समय में उनको होश आ जाएगा। वेदिका जी की बात को सुनकर डेविल किंग उनकी तरफ पलटे और फिर उन्होंने वेदिका जी से पूछा, आखिर वो बेहोश क्यों हुई थी?
डेविल किंग की सर्द आवाज में वेदिका जी को उनकी प्रिंसेस अर्शिया के लिए फ़र्क साफ दिखाई दे रही थी, जिसको देख वो थोड़ी हैरान हुई, लेकिन उन्होंने अपने हैरानी वाले भाव अपने चेहरे पर आने नहीं दिए। वेदिका जी ने डेविल किंग के सवाल का जवाब देते हुए कहा, मुझे माफ़ कर देना, लेकिन मुझे ये आपको बताना ही पड़ेगा कि ड्रैगन वर्ल्ड के लोगों शक्तियाँ डेविल वर्ल्ड के लोगों की शक्तियों का मुकाबला नहीं कर सकते, और मैंने जब प्रिंसेस अर्शिया की जांच की तो मुझे पता चला कि वो आपकी शक्तियाँ का मुकाबला नहीं कर पाए और उसकी वजह से उनकी ये हालत हो गई। मेरी आपसे विनती है कि आप प्रिंसेस अर्शिया को इस तरह से तकलीफ मत दीजिए, वरना आज सिर्फ वो बेहोश हुई है, अगर आप उनको इसी तरह से तकलीफ देते रहे तो वो आपकी शक्तियों का मुकाबला नहीं कर पाएंगी और अपने प्राण। वेदिका जी ने इससे आगे कुछ नहीं कहा और ये शब्द ही काफ़ी थे डेविल किंग को अंदर तक हिलने के लिए। वेदिका जी ने उनसे आज्ञा ली और एक वहां से निकलने लगी, लेकिन उससे पहले उन्होंने की नज़र प्रिंसेस अर्शिया को देखा और अपने मन में कहा, हमें पता है कि आज हमने जो भी डेविल किंग से कहा ही वो अधूरा सच है, लेकिन हम नहीं चाहते कि वो अब आपको और तकलीफ दे। हम सब आपसे बहुत प्यार करते आही और आपको खोना नहीं चाहते, इसलिए प्रिंसेस हम माफ़ कीजिए, लेकिन हम ये झूठ बोलना पड़ा। ये सब अपने मन में बोलकर वेदिका जी वहां से निकल गई। लेकिन वेदिका जी बातों को सब कर डेविल किंग अपने मन में खुद से सवाल कर रहा था और कह रहा था कि ये क्या करने जा रहा था मैं, अगर मैं आज खुद को नहीं रोकता तो आज अर्शिया की जान भी। ये सोचते हुए डेविल किंग ने अपने चेहरे पर हाथ को रखते हुए वो प्रिंसेस अर्शिया के करीब आकर बेड पर बैठ गए। डेविल किंग ने एक नज़र प्रिंसेस अर्शिया को देखा और फिर उन्होंने याद किया कि फ्लैशबैक कुछ समय पहले जब प्रिंस हारोल्ड ड्रैगन वर्ल्ड के किंग नहीं बने थे और उनके पिता यानी कि ड्रैगन वर्ल्ड के किंग एथन जिंदा थे, तब तब वो ड्रैगन वर्ल्ड जो कि उनका एक अच्छा दोस्त था, इसलिए वो वहां पर होने वाले एक फेस्टिवल में भाग लेने के लिए आए थे और उनको ड्रैगन किंग से भी के जरूरी काम से मिलना था, इसलिए डेविल किंग उनसे मिलने आए थे। डेविल किंग जब वहां आए तो उनका काफ़ी अच्छे से स्वागत किया गया। ये फेस्टिवल दो दिन का था, इसलिए उनको वहीं महल में ही ठहरना पड़ा। और उसी रात जब वो अपने कमरे की तरफ जा रहे थे तब उनको एक बात ही प्यारी आवाज़ सुनाई दी। वो किसी लड़की के खिलखिलाकर हंसने की आवाज़ थी। उस आवाज़ में एक जादू था जिसका असर डेविल किंग पर कुछ इस तरह से हुआ कि वो उस आवाज़ वाली दिशा की ओर खींचते हुए चले गए।
डेविल किंग जैसे ही बाहर आए तो ये एक बहुत ही खूबसूरत बगीचा था जिसमें रात के वक्त वहाँ लगे अद्भुत फूलों जो कि रात में चमक रहे थे और उनके आसपास उड़ती वो प्यारी प्यारी पारियां जो शायद किसी को ढूंढ रही थी। उन सब में किसी की वो एक बहुत ही मीठी आवाज़ जो कि खिलखिलाते जो बोल रही थी, अरे अरे तुम कहाँ जा रही हो, देखो मुझे तंग मत करो, अरे अरे रुको, मेरे पास आओ, हाँ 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 हाँ, ये बोल और फिर से हंसने लगी। डेविल किंग को आवाज़ तो आ रही थी लेकिन उनको कोई दिखाई नहीं दे रहा था, इसलिए वो थोड़ा और आगे बढ़ गए और फिर जब उन्होंने आगे बढ़कर देखा तो एक लड़की जिसने एक सफ़ेद रंग का गाउन पहना हुआ था जो कि रात में उन फूलों की रोशनी में चमक रहा था, उस लड़की के काले लंबे बाल जो कि खुले हुए थे और उन पर बेहद प्यारी सितारों की तरह चमकती हुई हेयर क्लिप, उस लड़की की पीठ ही इस वक्त डेविल किंग को दिखाई दे रही थी। सिर्फ उसको पीछे से देखने पर ही डेविल किंग के अंदर एक तूफान सा मच गया था। उनको ये एहसास पहली बार महसूस हुआ था। आगे क्या हुआ जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING.